भारत की स्टार महिला वेटलिफ्टर मीराबाई चानू इन दिनों काफी सुर्कियों में पनियों है टोक्यो आलंपेक 2020 के पहले दिन पदक जीत कर मीराबाई चानू ने भारत देश का गौरब पड़ाया है मीराबाई चानू ने टोक्यो आलंपिक में वेटलिफ्टिंग में पदक का भारत का 21 ताल का इंतिज़ार खत्म कर दिया और सिल्वर मेडल जीत कर देश का नाम रोशन किया है बता दे आँ को कि इस दोरान मीराबाई को बधाया ही बधाया मिल रही है बीते कुछ दिनों से खबरे आ रही है कि मीराबाई के फैवरेट स्टार है सुपरिस्टास सल्मान खान का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है कि सुपरिस्टास सल्मान खान ने भी मीराबाई को बधाय संदेश भेजा है इसी बीज देखा जाए तो हाल ही में सलमान खान से मीरा भाई को बेहत प्यारा साथ तोफा भी मिल गया है जिहां सलमान खान ने सोशल मीडिया के जरिये मीरा भाई के लिए पोस्ट शेर किया है और उन्हें बधाई संदेश दिया है लेकिन सल्मान खान ने इसी के साथ मीरा भाई को एक बहुत प्यारा साथ तोफाद दे दिया है हाल ही में अपनी एक इंट्र sel्मान खान की बहुत बड़ी फैन है इसी दौरान देखा जाए तो दबंग खान सल्मान खान ने मीरा भाई चानू से मुलाकात की है जिहां सलमान खान ने मीरा भाई को बुलाया और उनसे मुलाकात की है सोशल मीडिया पर सलमान खान ने मीरा भाई चानू के साथ की खुबसूरत तस्वीर को शेर करते हुए लिखा है सिल्वर मैडल विजयता के लिए शुब कामना है मीरा भाई चानू आपसे प्यारी मुलाकात हमेशा शुब कामना है इस तरह से मीरा भाई चानू ने सलमान खान से मुलाकात की है सलमान खान से मुलाकात होना मीरा भाई के लिए किसी तोफे से कम नहीं है और सलमान खान ने मीरा बाई के साथ की तस्वीर को सोशल मीडिया पर शेयर किया है और उन्हें बधाई भी दी है दूसरी तरफ मीरबाई चानू ने भी सोशल मीडिया पर स्दल्मान खान के साथ की तस्वीर को शेयर किया है और अपने दिल की खुशी को जाहिर करती हुई नजर आई है बता दे आपको कि इस दोरान मीरा बाई चानू ने स्दल्मान खान को एक मफलर भी गिफ्ट किया है और कैफशन में लिखा है Thank you स्दल्मान खान स्दर I am a big fan of you and it's like a dream come true for me जिहां यहां पर मीरा बाई कास अपना पूरा हो चुका है स्दल्मान से मुलाकात के बाद जिहां आपको कि अपना से मुलाकात के बाद